हेलो स्टूडेंट, मैं Sunil Kumar, assistant professor commerce, Uttarakhand Mukt Vishwavidyalaya, school of management study and commerce. आज का मेरा जो टॉपिक है, बैंकों का राष्ट्रीयकरण। बैंकों का राष्ट्रीयकरण वह प्रक्रिया है जिसके तहत सरकार किसी प्राइवेट कंपनी अथवा फर्म की अधिकांश हिस्सेदारी खरीद कर उसे अपने स्वामित्व एवं नियंत्रण में ले लेती है। निजी बैंकों का मुख्य उद्देश्य मुनाफा कमाना रहता है, जिस कारण वो न तो सस्ता ऋण दे पाते हैं और न ही ग्रामीण क्षेत्रों में अपनी शाखाओं का विस्तार करते हैं। इस कारण भारत में उन्नीस सौ उनसत्तर में सरकार द्वारा बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। राष्ट्रीयकरण में निजी बैंकों को सरकार द्वारा खरीद लिया जाता है, अर्थात अंश पूंजी का 50 प्रतिशत से अधिक भाग सरकार का हो जाता है। यही बैंकों का राष्ट्रीयकरण कहलाता है। बैंकों के राष्ट्रीयकरण का प्रथम चरण 19 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर में 14 बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण, उन्हीं बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया जिनकी जमा पूंजी 50 करोड़ से अधिक थी। जिन 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया है उनके नाम प्रमुख है Bank of India, Union Bank of India, Bank of Baroda, Bank of Maharashtra, Central Bank of India, Canara Bank, Syndicate Bank, United Commercial Bank, Indian Bank, Indian Overseas Bank, Allahabad Bank, United Bank of India, Dena Bank. बैंकों के द्वितीय चरण का राष्ट्रीयकरण 15 अप्रैल 1980 को किया गया। जिन छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया उनकी मांग एवं सावधि जमाएँ 200 करोड़ से अधिक थी। वे बैंक जो राष्ट्रीयकरण के इस दौर में शामिल थे निम्नलिखित है। इसमें है New Bank of India Limited, Vijaya Bank Limited, Punjab and Sind Bank Limited, Oriental Bank of Commerce, Andhra Bank Limited, Corporation Bank Limited. राष्ट्रीयकरण के क्या उद्देश्य थे? बैंकों के राष्ट्रीयकरण के जो उद्देश्य थे वो थे बैंकों पर सरकार का नियंत्रण स्थापित करना, अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों में ऋण का समान वितरण, आर्थिक सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति करना, ग्रामीण क्षेत्रों एवं समाज के अंतिम व्यक्ति तक बैंक सेवाओं की पहुंच उपलब्ध कराना, बैंकों को सरकारी योजनाओं की पूर्ति हेतु उनके अनुकूल बनाना। उसके बाद है बैंकों के राष्ट्रीयकरण की आवश्यकता क्यों हुई? बैंकों के राष्ट्रीयकरण की आवश्यकता निम्न कारणों से हुई। बचतों को प्रोत्साहन देना। राष्ट्रीयकरण होने से लोगों के बैंकों के प्रति आस्था में वृद्धि हुई, जिससे लोगों की बैंकों में जमाओं या खातों की संख्या में वृद्धि हुई और वैसे भी लोगों की आस्था निजी बैंकों से सार्वजनिक बैंकों में अधिक रहती है, जिससे बैंकों की बचतों को प्रोत्साहन मिला। बैंकिंग लाभों का राष्ट्रीय हित में प्रयोग। राष्ट्रीयकरण से पहले बैंक से जो भी लाभ प्राप्त होते थे, उनका प्रयोग अधिकांशतः अंशधारियों को लाभ वितरित करने में किया जाता था। राष्ट्रीयकरण के बाद बैंकिंग लाभों का प्रयोग राष्ट्रीय हित में किया जाने लगा। अगला है नियोजन की सफलता। किस राष्ट्रीयकरण होने से नियोजन की सफलता में एक अभूतपूर्व कदम बैंकों का राष्ट्रीयकरण है। नियोजन की सफलता सरकार ने आर्थिक विकास हेतु नियोजन के मार्ग को अपनाए हैं। नियोजन के सफल संचालन एवं क्रियान्वयन के लिए बैंकों का राष्ट्रीयकरण एक महत्वपूर्ण कदम है। अगला है कार्यकुशलता का उच्च स्तर। बैंकों के राष्ट्रीयकरण से बैंकों के पास जो भी अंश पूंजी या जो भी वित्तीय लाभ उसको हो रहे थे, उनका प्रयोग वह अपने कर्मचारियों के कुशल प्रबंधन में कर रही थी, जिससे बैंकों की कार्यकुशलता में वृद्धि। आपस में अगला है आपस में पूर्ण प्रतियोगिता माहौल का अंत। व्यापारिक बैंकों के मध्य जो एक अनुचित प्रतियोगितापूर्ण माहौल था, राष्ट्रीयकरण के बाद उसका अंत हुआ। आपस में सभी बैंकों ने एक दूसरे से कनेक्टिविटी बनाते हुए सरकार की योजनाओं को सफल बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। अब है राष्ट्रीयकरण के फायदे। जब कोई भी योजना या कोई भी क्रिया संचालित हो, उसके दो कॉज होते हैं। एक तो उसके कुछ फायदे भी होते हैं और उसको कुछ नुकसान भी होते हैं। राष्ट्रीयकरण के जो फायदे हैं, बैंक शाखाओं का विस्तार। राष्ट्रीयकरण से पहले बैंक क्या थे, शहरी क्षेत्रों में ज़्यादातर विद्यमान थे, ग्रामीण क्षेत्रों में उनकी पहुँच नहीं, आम जनता तक उनकी पहुँच नहीं थी। राष्ट्रीयकरण के बाद बैंक शाखाओं का विस्तार ग्रामीण क्षेत्रों से गाँव के अंतिम छोर तक बैंकों तक लोगों की पहुँच हुई। अगला है ऋण का विस्तार। राष्ट्रीयकरण से पहले जो बैंक से वो ऋण गिने चुने लोगों को जिनकी पहुँच बैंकों तक थी उनको वितरित करते थे। राष्ट्रीयकरण के बाद इस ऋण का विस्तार ग्रामीण क्षेत्रों, किसानों, सभी व्यक्तियों को मिलना प्रारंभ हुआ। अगला फायदा है क्षेत्रीय असमानताओं में कमी। राष्ट्रीयकरण के बाद क्षेत्रीय असमानता यानी शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में जो भी बैंकिंग सेवाएँ थी उनकी असमानताएँ यानी लोगों की पहुँच ग्रामीण शहरी क्षेत्रों में ही ना होकर ग्रामीण क्षेत्रों में हुई, आम जनता तक भी उसकी पहुँच हुई, यानी बैंकों के राष्ट्रीयकरण से क्षेत्रीय असमानताओं में भी कमी हुई। प्राथमिक क्षेत्र ऋण यानी प्राथमिक क्षेत्र ऋण के अंतर्गत वो क्षेत्र आते हैं जिसमें सरकार ने ये डिसाइड किया था कि जैसे कृषि क्षेत्र, बागानी क्षेत्र, इन क्षेत्रों में प्रारंभ में जो था चालीस प्रतिशत तक ऋण लोगों को देना अनिवार्य था। प्राथमिक क्षेत्र ऋण से हमारे कृषि क्षेत्र, बागानी क्षेत्र में लोगों का रुझान बना।
और बैंकों से भी उनको ऋण मिलना आसान हुआ। राष्ट्रीयकरण के नुकसान। राष्ट्रीयकरण से जो नुकसान हुआ, कार्य क्षमता में गिरावट। कार्य क्षमता में गिरावट हुई बैंकों में जो कार्य था, अब जो बैंक कर्मचारी थे उनके अंतर्गत यह आ गया, उनके मन में यह आ गया कि अब हम सरकारी कर्मचारी हैं, जो काम पहले एक निजी क्षेत्र में एक व्यक्ति करता था, वो सरकारी क्षेत्र में दो व्यक्ति करते हैं, जिससे उनकी कार्य क्षमता में गिरावट हुई। प्रशासकीय ब्याज दर। प्रशासकीय ब्याज दर क्या होता है, इसमें पहले जो था निजी बैंक राष्ट्रीयकरण से पूर्व बैंक जो भी ब्याज दर निर्धारित करते थे वो सभी बैंक एक साथ अलग अलग सभी बैंकों में अलग अलग होता था। राष्ट्रीयकरण के बाद जो ब्याज दर है वो सरकार निर्धारित करने लगी, हमारा केंद्रीय बैंक निर्धारित करने लग गया उसके बाद ब्याज, जिससे इससे एक नुकसान राष्ट्रीयकरण के बाद ब्याज दर में हुआ। राजनीतिक हस्तक्षेप राजनीतिक हस्तक्षेप भी बैंकों के राष्ट्रीयकरण का दुष्प्रभाव हुआ। राजनीतिक हस्तक्षेप जैसे आजकल बहुत से लोग ऋण लेते हैं, उसके बाद राजनीतिक पहुँच के चलते ऋण लेते हैं, उसके बाद उस ऋण को चुकाने में आनाकानी करते हैं या ऋण नहीं चुका पाते हैं या अपने आप को दिवालिया घोषित करते हैं, जिससे बैंकों का नुकसान हो रहा है। उस नुकसान से आम जनता को भारी परेशानी यानी महँगाई की मार झेलनी पड़ती है। इस राजनीतिक हस्तक्षेप के चलते बैंकों को काफ़ी नुकसान हुआ है। अगला है कर्मचारियों की संख्या में वृद्धि। राष्ट्रीयकरण के का जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ वो है कर्मचारियों की संख्या। बैंक में कर्मचारियों की संख्या में तो वृद्धि हो गई, लेकिन वहाँ कार्य क्षमता में गिरावट आई। गिरावट आने से कार्य, गिरावट आने से लोगों तक वो सुविधाएँ नहीं पहुँच पाई जो पहुँचनी चाहिए। कर्मचारियों का व्यवहार भी लोगों के प्रति इतना सकारात्मक नहीं रहता है। इसलिए राष्ट्रीयकरण के कुछ फ़ायदे हैं तो कुछ उसके नुकसान भी हैं। मेरा ये टॉपिक राष्ट्रीयकरण के नुकसान और फ़ायदे सभी स्टूडेंट आपने सुना है, उसके लिए मैं धन्यवाद अदा।